नमस्कार दोस्तों, आज मैं उपस्थित हुआ हूँ एक और मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक को लेके, जिसमें हम लोग डिस्कस करेंगे 9 माह से 12 माह का जो बेबी है उसके लिए क्या डाइट होनी चाहिए। ठीक है, जो बच्चा 9 माह कंप्लीट कर लिया है, 9 माह कंप्लीट होने के बाद 10वां, 11वां, 12वां, इन 3 माह में उन्हें कौन सी डाइट लेनी चाहिए, 6 माह से लेके 9 महीने के बीच में उसे कौन सी डाइट लेनी चाहिए, इसका मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना के रखा हुआ है। मैं उसका लिंक आपको अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो आप देख लीजिए। और जैसे ही वो 9 माह का कंप्लीट होता है, 10वां, 11वां और 12वें महीने में उसे कौन सी डाइट लेनी चाहिए वो मैं आपको आज बताऊंगा। क्योंकि जैसे जैसे उसकी ग्रोथ बढ़ती है, जैसे जैसे उसका एज बढ़ेगा, तो ऑटोमेटिकली बॉडी की जो ग्रोथ है वो भी बढ़ेगी, बॉडी का स्ट्रक्चर बढ़ेगा, बॉडी में सेल बढ़ेंगी, ठीक है, बॉडी में डेवलपमेंट बढ़ेगा, पूरी सेल बॉडी की जितनी भी सेल है छोटे बच्चे की, उसका हर सेल का डेवलपमेंट बढ़ेगा और वो डेवलपमेंट बहुत तेज़ी से होता है और बहुत फास्ट और रैपिड होता है। तो उस अकॉर्डिंग क्या होता है, न्यूट्रिएंट की डिमांड भी उस अकॉर्डिंग बढ़ते जाती है। तो 6 से 9 माह के बीच में जो डिमांड थी उसकी तुलना में अब जो है डिमांड और अधिक बढ़ जाएगी। 9वें महीने के बाद उसका न्यूट्रिएंट का डिमांड और अधिक बढ़ जाएगा, प्रोटीन का डिमांड और अधिक बढ़ जाएगा, मिनरल्स का डिमांड बढ़ जाएगा, विटामिन्स का डिमांड बढ़ जाएगा। तो उन सब डिमांड को फुलफ़िल करने के लिए हमें क्या करना है, और एक्स्ट्रा फूड मटेरियल हमको देना पड़ेगा, ठीक है ना, जो मैं आपको आज बताऊंगा। जनरली ये बता दूं मैं आपको, इसमें जो 9वें महीने से 12वें महीने के बीच में जो डाइट है वो लगभग लगभग 6 से 9 महीने के बीच में जो डाइट थी लगभग लगभग वैसी ही है। 2 से 3 जो चीज़ है वो आपको एडिशनली इसमें ऐड करना है, वो मैं आपको बताता हूँ। मोस्ट इम्पॉर्टेंटली आप याद रखें कि जो ब्रेस्ट फीडिंग है, माँ का जो दूध है वो तो कंटिन्यू रखना ही है, वो ब्रेक नहीं करना है, वो बंद नहीं करना है। यदि माँ का दूध आ रहा है, बच्चा माँ का दूध पी रहा है, तो उसे लगातार माँ का दूध पिलाते रहिए, पिलाना ही है, ठीक है ना, वो उसे ब्रेक हमें नहीं करना है। साथ में हमें क्या करना है, फैमिली फूड्स, डिफरेंट टाइप की फैमिलीज़ होती हैं इंडिया में, और सब फैमिलीज़ में अपने आप में कुछ एक इंडिविजुअल फूड्स होते हैं, और उन फूड मटेरियल को आपको फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस कराना है, उस बेबी को थोड़ा सा खिलाना चालू करना है, ठीक है। 10वें 11वें महीने में आप पहली बार अपने जो ट्रेडिशनल फूड होते हैं जो भी हर फैमिली के, वो आप उसे बेबी को दे सकते हैं, खिलाना चालू कर सकते हैं थोड़ी मात्रा में। तो ये आपको यहाँ स्टार्ट करना है 9वें महीने के बाद, जैसे 9वें महीना ख़त्म होता है, 10वां महीना चालू होता है तब से।
आगे बात करेंगे, आगे जो मैंने आपको बताया था छठवें से नौवें माह में, वही चीज़ हमें कंटिन्यू करना है। दाल चावल आपको देना है। दाल और चावल में बताया था मैंने आपको, स्पेसिफिक एमिनो एसिड्स होते हैं, असेंशियल एमिनो एसिड्स होते हैं, जब दोनों मिल जाते हैं तो ये एमिनो एसिड्स की संख्या बढ़ जाती है। नाइन एमिनो एसिड्स जो होते हैं वो दाल में होते हैं और एक होता है चावल में। टोटल कितने जाते हैं, दस एमिनो एसिड्स हमको मिल जाते हैं। ये आप खिचड़ी बना के दे सकते हैं उसे। एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट हम उसे ऐड करना है चपाती। मैंने आपको ये बताया था कि नौ माह तक उसे चपाती नहीं देना चाहिए। क्यों? क्योंकि जो बेबी का जो इंटेस्टाइन होता है प्रॉपर डेवलप नहीं हो पाता है और वो उसे डाइजेस्ट करने के लिए कैपेबल नहीं होता है। जैसे ही बेबी नौ महीने का होता है तो आपको उसे गेहूं से बनी चीज़, मीन्स हम बात करेंगे चपाती आप दे सकते हैं। और <clears throat> दाल चावल, खिचड़ी या चपाती जो है ये दिन में आपको तीन बार देना चाहिए। लगभग आपको दिन में तीन बार ये आपको देना चाहिए, ठीक है। अगली बात करेंगे, दाल का पानी आपको दो बार देना दिन में, सुबह शाम। एक का छोटी कटोरी सुबह, एक छोटी कटोरी शाम को, ठीक है ना। या आधी कटोरी ले लें सुबह, आधी कटोरी शाम को ले लें। इसमें बहुत रिच अमाउंट में प्रोटीन होता है, असेंशियल एमिनो एसिड्स होते हैं एंड मिनरल्स होता है, ठीक है ना। इस दौरान हमें प्रोटीन की बहुत अधिक आवश्यकता होती है, बच्चे को बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है किसकी, प्रोटीन की, जो आपको दाल से मिल जाएगी। इसके अलावा हम बात करेंगे वेजिटेबल्स की बात करेंगे तो जो वेजिटेबल्स हैं वो भी कैसे होने चाहिए, प्रॉपरली उन वेजिटेबल्स को आप पका लें, पकाकर उनको क्या कर लें, मैश कर लें, ठीक है ना। उसमें हल्का सा नमक डाल दीजिए टेस्ट के लिए। नमक में क्या हो जाएगा, आपको आयोडीन मिल जाएगा। और जो भी आप किसी भी टाइप का जो वेजिटेबल को दे सकते हैं थोड़ी सी मात्रा में, ये भी सुबह शाम आपको देना है वेजिटेबल, ठीक है ना। और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली आप क्या करें, आलू ज़रूर दीजिए। आलू को मैश कर लीजिए और उसको उसको मैश करके उसमें हल्का सा नमक डाल के आप दे सकते हैं। जो भी आप वेजिटेबल दे रहे हैं उसमें थोड़ा सा आलू ज़रूर डालिए, ये बहुत उपयोगी होता है, बहुत एनर्जेटिक होता है, अच्छा कार्बोहाइड्रेट होता है, जिससे उसे प्रॉपर बेबी को एनर्जी मिलेगा ताकि उसकी सेल प्रॉपर फंक्शन कर सकें, नॉर्मल फंक्शन कर सकें। क्योंकि ड्यूरिंग डेवलपमेंट, रैपिड डेवलपमेंट उसे बहुत अधिक एनर्जी की आवश्यकता होती है। तो जो आलू होता है एक अच्छा एनर्जी का सोर्स होता है, उसमें अच्छा कार्बोहाइड्रेट होता है, अच्छा स्टार्च होता है, जो उसे प्रॉपर एनर्जी प्रोड्यूस करके देता रहेगा ताकि प्रॉपर बॉडी की सेल क्या कर सके, ग्रोथ कर सकें। तो जो भी आप वेजिटेबल दे रहे हैं उसमें थोड़ा आलू डाल ही दें ताकि उसे प्रॉपर एनर्जी मिलता रहे।
आगे बात करते हैं, कोई भी एक फ्रूट दिन में एक फ्रूट देना है, एक कोई भी एक फ्रूट आप दे सकते हैं, दिन में एक बार आपको फ्रूट देना है। बनाना एक अच्छा फ्रूट है, वो आपको देना चाहिए। फर्स्ट प्रायोरिटी में आपको बनाना रखना चाहिए, ठीक है ना। उसमें सभी न्यूट्रिएंट होते हैं, अच्छे फाइबर्स होते हैं, अच्छे विटामिन्स होते हैं, कैल्शियम होता है, असेंशियल अमीनो एसिड्स होते हैं, एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, बहुत अच्छा सोर्स होता है, कंप्लीट एक बैलेंस न्यूट्रिएंट जो है उसमें होता है, ठीक है। इसके अलावा आप पपीता दे सकते हैं या फिर आप सीजनल जो फ्रूट आते हैं वो आप वहाँ दे सकते हैं, लेकिन आपको जो केला है पूरे साल भर मिल सकता है, पपीता भी लगभग लगभग पूरे साल मिलता है। तो ये दोनों जो फ्रूट है आपको सोचना चाहिए, ये देना चाहिए। दिन में एक बार आपको देना है, सुबह दे दीजिए या शाम को दे दीजिए, ठीक है ना। आगे हम बात करेंगे नॉनवेज की बात करते हैं। जो नॉनवेज ले सकते हैं तो उसमें आप बॉइल्ड एग ले सकते हैं, एक एग बच्चे को दे सकते हैं। एग जो आप बॉइल्ड एग लेंगे उसका जो वाइट वाला पार्ट है और साथ में आप येलो पार्ट दोनों दे सकते हैं। छः से नौ माह के बीच में सिर्फ मैंने आपको वाइट पार्ट बताया था, लेकिन यहाँ पर आप जो उसका वाइट और येलो पूरा कंप्लीट जो पूरा का पूरा एग है वो आप दे सकते हैं। आधा एग सुबह दे सकते हैं, आधा एग शाम को दे सकते हैं, या दिन भर में आधा एग दे सकते हैं, लेकिन वो कैसा होना चाहिए, बॉइल्ड एग आपको देना है। हल्का सा नमक डाल के आप दे सकते हैं। बहुत सारा कैल्शियम है, बहुत सारा आयरन है, विटामिन ए है और मल्टी विटामिन्स लाइक कंटेंट इसमें होते हैं जो बेबी के लिए बहुत उपयोगी होते हैं, बॉडी के डेवलपमेंट के लिए होते हैं। एग में फर्स्ट क्लास प्रोटीन होता है। <clears throat> मैं आपको ये बता दूं, यदि आप दाल ले रहे हैं, दाल में भी प्रोटीन है, लेकिन दाल और एग के प्रोटीन में क्या डिफरेंस होता है, जो फर्स्ट क्लास होता है, जो अच्छी वैरायटी का जो प्रोटीन होता है वो वन एंड ओनली काय में होता है, एग में होता है, आपके दाल में नहीं होता, उसमें सेकंड क्लास प्रोटीन होता है। तो अच्छा प्रोटीन के लिए आपको एग देना चाहिए, ठीक है ना। एंड इसके अलावा आप नॉनवेज में फ़िश एंड चिकन भी दे सकते हैं, उसको अच्छे से पका लें और थोड़ा सा बाइट आप दे सकते हैं, लेकिन मैं बोलूँगा कि ज़्यादा आप क्या दें, एग वाइट वाला पार्ट या येलो दोनों मिला के आपको देना चाहिए। इसके अलावा बात करते हैं बिस्किट्स आप दे सकते हैं, यहाँ पर आप बिस्किट्स ऐड कर सकते हैं, गेहूं से बने बिस्किट्स जो आते हैं वो आप उसे दे सकते हैं। दिन में एक या दो बिस्किट आप दे सकते हैं उसे प्रॉपर एनर्जी देने के लिए, प्रॉपर न्यूट्रिएंट की सप्लाई के लिए। तो छः से सॉरी नौ से बारह महीने के बीच में आपको ज़्यादा प्रोटीन की आवश्यकता, ज़्यादा न्यूट्रिएंट की आवश्यकता है, इसलिए यहाँ पर ये आपको एडिशनल फूड मटेरियल लेना चाहिए और बेबी को देना चाहिए ताकि उसका जो प्रॉपर डेवलपमेंट है, प्रॉपर ग्रोथ है वो हो सके, ठीक है। तो जो दाल और चावल दिन में तीन बार दे सकते हैं आप।
दाल का पानी दिन में दो बार दे सकते हैं, सब्जी भी दिन में दो बार दे सकते हैं आप, कोई भी एक फ्रूट आप दिन में एक बार दे सकते हैं। एग नॉन वेज की बात करेंगे, ये ये भी दिन में आप एक बार दे सकते हैं। बिस्किट भी आप दिन में एक से दो बार आप दे सकते हैं। ये एक बैलेंस डाइट है। यदि ये प्रॉपर लेता है बेबी दसवें, ग्यारहवें, बारहवें महीने में तो उसका डेवलपमेंट बहुत प्रॉपर होगा, क्योंकि ये जैसे ये वाला स्टेज आता है इसमें क्या होता है, उसका दांत निकलने का प्रोसेस भी चालू होता है। तो दांतों के लिए हमें प्रॉपर कैल्शियम चाहिए, प्रॉपर पोटेशियम चाहिए, जो आपको बनाना से मिल सकता है, ठीक है ना। और उसकी बॉडी के डेवलपमेंट के लिए जो प्रोटीन है वो आपको दाल से मिल सकता है, नॉन वेज से मिल सकता है, ठीक है ना। एंड खिचड़ी से भी आपको जो दाल पार्ट है वहाँ से मिल सकता है, और जो माँ का दूध है वहाँ से तो मिल ही रहा है उसे। तो इस प्रकार से जो पूरा कंप्लीट जो है ये डाइट आप फॉलो करेंगे तो बेबी का जो डेवलपमेंट है प्रॉपर होगा, बेबी हेल्दी रहेगा और प्रॉपर ग्रो कर पाएगा, ठीक है ना। नमस्कार दोस्तों।